टोक्यो ओलंपिक्स 2020 में मीराबाई चानू ने सिल्वर मेडल जीत कर इतिहास रच दिया है वेट लिफ्टिंग में ये भारत का सबसे बड़ा पदक है मीराबाई से पहले वेट लिफ्टिंग में कर्णम मलेसवरी ने ब्रॉंस मेडल जीता था अब मीराबाई ने मेडल जीत टोक्यो में भारत का खाता खोल दिया है इस शांदर जीत के बाद मीराबाई के घर में जशन है और खुद मीराबाई भी बेहद खुश है 49 किलो वर्ग में पहला मेडल जीतने के बाद मीराबाई ने कहा मैं पिछले 5 सालों से इस medal का सपना देख रही थी, मैं बहुत खुश हूँ कि मुझे silver medal मिला है, मैंने gold जीतने के लिए बहुत कोशिश की, लेकिन clean and jerk event में target अचीव करना मुश्किल हो गया, मैंने Olympic record को बहतर करने की कोशिश की, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, मैं फिर भी बहुत मीरा भाई ने आगे कहा, मैं इस match में बहुत नर्वज थी, क्योंकि पूरे देश की नजरें मुझ पर्टिकी होई थी, लेकिन मैं सिर्फ इसी सोच के साथ आई कि अपना service race चुदूंगी और medal जीतने की कोशिश करूंगी, भारत की 26 साल की इस weightlifter ने 49 kilo category के snatch event में 87 kilo वजन जिसके बार उन्होंने clean and jerk event में 115 kilo उठा कर खिताब के लिए अपना नाम पक्का कर लिया, मीरा भाई ने इस पूरे event में 202 kilo वजन उठाया, ओलम्पिक्स में weightlifting event में ये भारत का record भी है, मीरा भाई 2016 Rio Olympic में खिताब जीतने से चूक गई थी, और जोरान वो 82 kilo में snatch के पहले प को याद करते हुए कहा, मैंने Rio Olympic 2016 से बहुत कुछ सीखा, मैंने वहां से सीखा कि मुझे आगे क्या करना है, कहा सुधार की जरूरत है, आज मैं यहाँ Rio Olympic की नाकामी की वज़ा से ही हूँ Medal के बाद अपनी इस बाचीत में मीरा भाई ने आगे कहा, ओलंपिक खेलों में भारत के लिए पहला medal जीत कर मैं बेहत खुश हूँ, मैं सिर्फ मनीपुर से तालुक नहीं रखती, बलकि मैं पूरे देश की हूँ मीरा भाई चानू की जीत के बाद भारतिये फैंस की उमीद है कि टोक्यो गया दल जादा से जादा medal लेकर भारत लोटेगा आपके लिए खबर लिखीती, हमारे साथी विपिन दे, ओलंपिक से जोड़ी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए दीललन टॉप, शुक्रिया